सुशान सिंग राधपूत के लिए कई ब्लाइंड आइटम्स लिखे गए जिसकी वज़े से वो परिशान थे अब इस पर इश्क करन आगे आए हैं क्या कहना है उनका मैं ही नकुमावत फिल्म विडियो पर आपको बताऊंगी ब्लाइंड आइटम्स की वज़े से क्या कोई इंसान इतना परिशान हो सकता है क्या ब्लाइंड आइटम्स वाकी में किसी को बहुत जयादा के गदम उठा सकता है यह जो सारे सवाल है सोशल मीडिया पर काफी समय से चल रही है मुंबई पुलिस ने अपनी जांश में ये कहा है जो सूतरों से पता चला है कि वो blind item से काफी ज़ादा परिशान हुआ करता था और वो इस बात को लेकर चिंता में रहता था कि उस पर कभी भी कोई भी कुछ भी negative लिखतेता है अब इसी पर जो है आज इश्क करन ने एक बात कही है उनका ये कहना है उन्होंने कहा है he was a brilliant mind stop this classical strategy of blind items on his mind यानि कि वो एक brilliant mind थे और जो ये classical strategies होती है blind items की वो जो है बंध होनी चाहिए और सुशाजिंग रादपूत वास brilliant mind stop defamation by PR on him तो ये सारी चीजों पर जो है इश्करन अपने सभी viewers के साथ जो है 6 वजे बात करेंगे लेकिन इस बात को जो है उन्होंने साफ लिखा है वो लगातार जो है सुशान को लेकर अवास भी उठा रही है कि कहा कहा चीजे गलत थी क्या था वो legally जो है इस case को strong बनाना चाहते हैं और CBI जाच हो ये उनकी कोशिश है blind items को लेकर जो है मुंबई पुलिस लगाता जाच भी कर रही है तीन पत्रकारों का जो है बयान दर्च किया जा जुका है आज भी आज जो है बड़े क्रिटिक का बयान दर्च किया जा रहा है और यानि कि पुलिस की जो जाच का विशे है वो blind items है कि कौन है जो सुशान की image को खराब करना चाहता था और इसी पर जो है आज इशकरन भी आ आगर बात करेंगे